नवस्कार मैं हूनी लूँ तो जैसे की आशंका जताई जा रही थी कि इरान अब खुल कर फ्रंट फुट पर खेलेगा हुआ भी कुछ ऐसा ही कल करीब साड़े साथ बजे अगर भारते समय अनुसार बात की जाए तो दस बजे के आसपास एरान ने जबरदस्त कह सकते हैं मिसाइल दागे इसराइल पर हलाकि कितने कितने नुकसान इसरेल को हुआ है कितने मिसाइल अंदर तक पहुँची है ये तो अभी आंकलन नहीं हो पाया है लेकिन कहा जा रहा है कि इसे इसरेल को बहुत जाता नुकसान हुआ है और सबसे बड़ी बात यह है कि अब इरान वर्सेज इसरेल ये युद्ध हो गया है यानि अब आमने सामने की लड़ाई शुरू हो गई है और इसे एक बड़े वार के रूप में देखा जा खास तोर पर अगर इरान की बात की जाए तो इसने साफ तोर से एलान कर दिया है ये तो पहली खेप है आगे देखे क्या होता है इसी पर बाच्चित करने के लिए मैंक मेरे साथ जुड़ गए है मैंक सबसे बड़ी बात है ये पहली खेप थी इरान ने ये दावा किया है अभी तो देखे हमें तो बदला लेना है चाहे वो हनिया का बदला हो या फिर नसरुला का बदला हो हम बदला लेंगे और उसी की तर्श पर एक बड़ा हमला कल हमने देखा इसलिए लेगे इरान की तरफ से यह जो हमला हुआ है इसने इस पूरे वार का सुरूप बदल के कि इरान की तरफ से IRGC जो सेना है इरान की उसकी तरफ से जो है क्या दावा किया गया है इरान का कहना ऐसा है कि करीब 180-200 मिजाइल्स जो थी इनसे हमला किया गया था कल इसरेल के उपर इसमें से 90% मिजाइल्स यह इरान दावा कर रहा है कि 90% मिजाइल्स जो है वो सही टार लगातार इस्रेल की तरफ से हो रहे हैं चाहे हो हमास हो गुती हो इस्बुल्ला हो और अब उसी का एक बड़ा सकी दाना रहा है पर देखिए गौर करने वाली बात यह है कि जो यह मिजाईल्स गिरे यह मिजाईल्स एक नेवाटीम एयरबेस है इस्रेल का बताया जाता है कि इस नेवाटीम एयरबेस से ही जो एफ-35 प्लेंस फ्ली करके जो लिबनन में अटाक होते थे या जो गाजा में अटाक हुए यह इसी निवटिम एयर बेस से ही फ्लाई कर रहे थे जो हमले नसरला के ऊपर किये गए और जिसमें नसरला की मौत हुई उस को उस मिशन को शुरुआत इसी एयर बेस से किया गया था इसलिए इरान ने इस निवटिम एयर बेस को टार्गेट किया है और ऐसा बताया जाता है जो इरान का कहना है कि ये हमला बिल्कुल सफल रहा है, मिजाइल एर बेस पे गिरी और करीब 20 F-35 प्लेन तबाह हो गएंज यह इरान का दावा है ठीक है ये इरान का दावा है मैंक लेकिन सबसे बड़ी बात है इरान ये भी दावा कर रहा है कि उसने 400 मिजाइल्स दागे जिसमें से बताया जा रहा है कि करीब 180 आरें डूम से भी टकराए जिसमें आप कहे रहे हैं कि बहुत सारे अंदर भी आ गए कुछ को इंटरसेप्ट कर लिया गया और उसने इसरेइल के अंदर जाकर बहुत बड़ी तबाही की है और उसके बाद अब एरान कहरा है कि हमने तबाही कहिए भरे इसराइल इसे माने या फिर ना माने अभी तो ये शुरुबात है दूसरी खेप अब ड्रोन की बात हो रही है उस ड्रोन की जिसको क्योंकि रूस को भी एरान ने दिया था और अब कह रहे हैं कि रूस से एक बड़ा हमला हो सकता है। तो एरान की अगली इस्टेटेजी, जो जानकार है, जो डिफिनस एक्सपट है, भूव बता हो हूँ कि हो सकता है कि cost Ya एक बड़ा हमला ड्रोन से हो। हमने देखे कि हमने अपने वीडियो में भी इसका लिक्र किया था नील उक्षानर पहले इरान ने ही इस मिजायल को तय्यार किया है और देखिए कि करीब इरान से इस्रेइल को ट्रावल करने में करीब 2,000 किलोमेटर, इसले का डिस्टेंस यह मिजाइल ने ट्रावल किया, यह हाइपर सोनिक मिजाइल है, जो कि आवाज से 15 गुना ज्यादा स्प्रीट से फ्लाई कर सकती है, और अपने साथ बड़ी मात्रा मे को ट्रेवल करती हैं इस्रेयल के अंदर आती हैं आप देखिए कि रेट सी में हो या भूमत दिसागर में हो बड़े सारे एरक्राफ्ट केरियर्स खड़े हुए हैं एंटी मिजाइल सिस्टम अमेरिका ने लगा हुए हैं तो अब इस तरह की भी चर्चा है कि हो सकता है कि एरा अगर यह भी मान ले तो भी उसके बावजूद यह तस्वीरे जो इस्रेयल से आई हैं आप देखिए वहां पर तस्वीरे आई हैं कुछ रेस्टोरेंट्स हैं जिनके कांच तूटे हुए हैं एक स्कूल के उपर जो कल तस्वीरे आई उसमें हमने देखा आरें डोम इंटर कर दिया था लेकिन इसके बावजूद में वहां पर इस वक्त पैनिक का माहौल है लोग कई जगों से दूसरी जगा पर जा रहे हैं लोगों को कह दिया गया है कि आप बॉम शेल्टर में तुरंट पाग कर जाए जैसे ही आप एकदम ठीक के रहे हैं पूरी राद जो है इस तबाही हुई है एक बताया जाता है कि स्कूल के पास एक मिजाईल गिरी ये तस्वीर ऐं रहा हे हैं जिरा इस नहीं है कि और आवा आप वोकलिया ऐसा बिल्कुल नहीं है, बहुत सारी मिजाइल्स हैं जो कि इस्रेल के ऊपर गिरी भी हैं, अब इसमें से कितनी तबाही हुई है, ये शायद हमको आने वाले एक दो दिन में साफ साफ पता चलेगा कि कितनी तबाही हुई, लेकिन ये निश्चित तौर पे है कि विल्कुल जो वहां पर एक अलार्मिंग सिस्टम लोगों के मॉबाल पर दिया गया था, जब उससे देखा गया तो वो पूरा जो इस्रेल का पूरा वो इलाका था, वो पूरी तरह से रेड हो रखा था, विल्कुल विल्कुल एक साफ कई मिजाइल्स वहां पर गिर रहे तो वो पूरा इलाका, तो मयंग सवाल यही है कि यह देखी यह तो शुरुआ आते हलाकि इस्रेल ने कहा है कि अब इसका हमने प्लान पहले से तयार कर रखा था, हमें पता था कि अब इरान खुल कर खेलेगा, क्योंकि जिस तरह से हमास खतम हुआ, हजबुला खतम हुआ, अब इरान के सामने कोई option नहीं था, यानि इसराइल भी पूरी तरह से तयार है कि इसका जवाब दिया जाए, और इरान भी पूरी तरह से तयार है क्योंकि बहुत दिनों से, जिस तरह से हनिया की मौत हो, इसके बाद से चुपी साधी बैटा था, तो क्या वो तयारी का वक इसके बाद नस्रला की मौत होती है, उसके बाद IDF लेबनन के अंदर तक घुजाती है, यह एक ऐसा महौल बन गया था पिछले कुछ दिनों से कि बस इस युद में मानों इसराइल ही इसराइल है, इसराइल को कोई चुनौती नहीं दे पाएगा, और इरान के उपर इसराइल हो गया था, इरान के उपर इतना ज्यादा प्रेशर था और ऐसा लग रहा था मानों की एक जो साइकलोजिकल वार होता है, उसमें इसरेल को अपर हैंड मिल रहा है, इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी था, इसलिए शायद देखिए कल ऐसा बताया जाता है कि इस हमले के कुछ वक्त पहले, इरान की तरफ से ऐसे सोर्स बता रहे हैं कि रूस को ये जानकारी दे दी गई थी कि हम अमला करने जा रहे हैं, रूस के विदेश मंतरी, रूस के उप्रधान मंतरी जो है, वो इरान गए थे हाली में, तो देखिए, ऐसा बताया जाता है कि हम महमले के कुछ समय पहले एरान ने रुस को ऐ जानकारी दे थी की congress called বॉश भी जानकारी सामने आई कि अमेरिका जैसे आप बता रहे हैं , लेकिंथे अमेरिका के सुर्वकल से बदले हुए थे इस पूरे मामले में क्योंकि ये बात साफ हो गई थी कि इरान अब चुपने बठेगा और नसր अल्ला का बदला भी लिया जाएगा जैसा ऑर हनियान का बदला भी लिया जाएगा तो यहां पर भारी इस्रेल ही पढ़ता दिखाई देता है, एरान उस तरीके का नहीं है, लेकिन सपोर्ट में रूस और चाइना एक तरफ है, एक तरफ अमेरिका है, दूसरी तरफ अकर इस्रेल की बात की जाए, वो तीन फ्रंट पर पहले से सामने से खेल रहा है, सामने से ब और ने इस्रेल वर्सेज इरान का रूप ले लिया है, देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि नितन याहू और इस्रेल अब पलटवार करेंगे, इसमें कोई दो राए नहीं है, अब इसमें इस्रेल का कहना ऐसा है कि जगा भी हम ताई करेंगे, और वक्त भी हम ताई करेंग जो उनके साथ खड़ी हुई है, तर्की की तरफ से तो जो है यहां तरक पत्त कहा गया उनकी तरह पाँ जाएगा इजा तो जिए तरीके से जवाब देना है, यह न इनका कहा है उनका की बयान है, यह इस पुरे मुद्दे को लेकर , अब हबाद बाहर निकल चूकी है, अब हे तो एस यह बड़ाई था रुप लड़ा है यहां आधी अगर बागा के लिए आएसा रुप लेड़ा जाए गड़ा का लिए एसा होता है और ऑर अगर उसके परिणामों देखें तो रात को हमले के बाद आज शेयर मार्केश पूरी दुनिया के हिले हुए है जाहे है अमेरि पामला कहां जाके थमेगा कोई नहीं बता सकते हैं। पर असर पड़ेगा और पूरी दुनिया पर इस पर क्या असर पड़ेगा ये नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे फिलाल हमारे साथ बने रहे हैं।